राम राम भाई, सारा भाई है ना, मैं आपका भाई कुणाल यादव। आज अपने सामने खड़ी है भाई Tata nexon 2023 facelift variant है भाई। बहुत ज़्यादा वेरिएंट इसमें निकाले हैं टाटा ने, स्मार्ट, प्योर, क्रिएटिव, फियरलेस, तो इनमें ही तीन तीन चार चार वेरिएंट्स निकाले हैं। जो आज हम वेरिएंट देख रहे हैं ये है भाई क्रिएटिव एस प्लस। हेडलाइट्स की बात करते हैं तो ऊपर की तरफ डीआरएल, नीचे की तरफ एलईडी प्रोजेक्टर देखने को मिल जाते हैं। आगे से बात करते हैं तो भाई जो टाटा का लोगो है वो छोटा कर दिया है साइज में, और नीचे की तरफ अपना 360 डिग्री कैमरा और आगे की तरफ दो सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। कुल मिला के बात करते हैं भाई लुक की फ्रंट से, तो बहुत ही बेहतरीन लुक कर दी गई है भाई। जो पहले टाटा को कहते थे कि अच्छी नहीं लगती आगे से पीछे से, मतलब पसंद नहीं आती थी, लेकिन अब वो चीज़ नहीं है। आते हैं भाई टायर सेक्शन पे, तो अलॉय व्हील देख सकते हो आप, 16 इंच के अलॉय व्हील है, और जो टायर प्रोफाइल है वो है भाई 215/60 और 16 इंच के अलॉय व्हील है, जिनका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। 5 नट मिल देखने को मिलते हैं। ओ आर यू एम की बात करते हैं तो ये देखो भाई ग्लोसी ब्लैक है, नीचे की तरफ कैमरा सेटअप है क्योंकि इसमें दिया है 360 डिग्री कैमरा, ऊपर की तरफ वाइट रूफ है, सन रूफ है। वाइपर्स की बात करते हैं तो नॉर्मल है, आगे की तरफ रेन सेंसिंग वाइपर इसमें शायद देखने को मिलता है। और चलते हैं भाई पीछे की तरफ, तो सबसे पहले तो एक बार साइड प्रोफाइल और चेक कर लो भाई। कुल मिलाकर बॉडी सेल तो वही है, शेप में कोई चेंज नहीं है। पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक देखने को मिलते हैं, बाकी ऊपर की तरफ शार्क फैन एंटीना हो गया और रूफ रेल्स हो गई, जिसको मतलब रगिड लुक देता है, एसयूवी टाइप लुक देता है। और पीछे से ये देखो भाई फुली एलईडी सेटअप दे दिया है, जो कि देखने में रियल लाइफ में काफ़ी अच्छा लगता है। और एक चीज़ और बताऊंगा इसके बारे में अभी थोड़ी देर में। बाकी नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर्स हो गए भाई, रिवर्स पार्किंग कैमरा, दो सेंसर्स देखने को मिलते हैं। ये हो गया भाई कैमरा, और नेक्सॉन की बैजिंग दे दी है बीच में, जो कि देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। अब बताता हूँ भाई एक चीज़, ये देखो ऊपर की तरफ हाइड कर दिया भाई, जैसे ये रेंज रोवर में आते हैं ना, तो उसी की तरह ऊपर की तरफ वाइफर हाइड कर दिया, वॉशर हाइड कर दिया स्पॉइलर के नीचे ही। देख रहे हो भाई काम कितना अच्छा है। हालांकि इस वेरिएंट में डिफोगर नहीं मिलता है तो वो थोड़ी सी कमी है, लेकिन वो अपर वेरिएंट में आप जाओगे तो उसमें मिल जाएगा। ये रही भाई इसकी साइड प्रोफाइल। अब आते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की, तो ऑलमोस्ट सेम है भाई। कीलेस एंट्री आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये हो गया भाई एंट्री का बटन। अभी हमारे पास की नहीं है क्योंकि उसमें शायद बैटरी नहीं है भाई की में, तो इन्होंने प्रोवाइड नहीं किया। बाकी मैं फीचर्स बताऊँगा। डोर पे बात करते हैं तो नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर हो गया, बोतल होल्डर, स्पीकर्स वगैरह सारी चीज़ें हैं भाई। अम्ब्रेला होल्डर भी इसमें दे रखा है। ये हो गए भाई अपनी पावर विंडो के कंट्रोल लॉक करने के। ऊपर की तरफ सिल्वर कलर में जो है लॉक दिया गया है, यहाँ से आप इलेक्ट्रॉनिकली ओ आर वी एम एडजस्ट कर सकते हो। करते हैं बात भाई सीट की, तो हाइट एडजस्टेबल सीट देखने को मिल जाती है क्रिएटिव एस प्लस में। फैब्रिक में सीट का डिज़ाइन है और जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। बकेट टाइप में फीट है, सीट है जो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग दे रही है भाई। ये देखो भाई main changes first time in India आप कह सकते हो किसी कंपनी ने ये काम किया है। खिड़की बंद कर लेता हूँ।
सर अब देखो भाई जो मेन चेंज है स्टीयरिंग व्हील है, टू स्पोक्स पे स्टीयरिंग व्हील कर दिया गया है। इसके अंदर जो है भाई टाटा का लोगो आएगा। अभी ऑन नहीं कर सकता मैं, फिर बता रहा हूँ भाई, बैटरी इसकी निकाल रखी है, वो चार्जिंग के लिए गई हुई है। बाकी फुली डिजिटल इसमें मीटर देखने को मिलेगा, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इस साइड देखते हैं तो वाइफर्स के कंट्रोल है, लाइट्स के कंट्रोल है। कुल मिला के जितनी भी आपने आज तक गाड़ी देखी होगी भाई, ऐसा मतलब किसी में भी नहीं मिला, लेकिन इस गाड़ी में ये जो चेंज किया है वो काफ़ी बेहतरीन कर रखा है। देखने में मतलब फ्यूचरिस्टिक ये लगता है। उसके बाद भाई यहाँ पे आ जाती है अपना म्यूजिक सिस्टम आ जाता है। ऑन करता तो और अच्छे से भाई ये देख पाता, लेकिन मैं ओवरव्यू दे दूंगा आपको मोटा मोटा सा। बाकी पिलर देखो भाई, यहाँ पे एयर बैग दिए गए हैं। दूसरी साइड देख लो, पीछे तक इस पिलर पे भी, पीछे वाले पिलर पे भी एयर बैग ही एयर बैग है भाई गाड़ी में। और सीट्स पे भी जो एयर बैग की बैजिंग है जो मैंने आपको दिखाया था शुरू में, आपने नोटिस किया हो तो देखो भाई। ठीक है भाई, उसके बाद आते हैं नीचे एसी वेंट्स पे। तो एसी वेंट्स देख लो भाई, ये भी मतलब डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लग रहा है गाड़ी का, बाहर से भी अंदर से भी। और ये जो वेरिएंट दिखा रहा हूँ भाई मैं, ये वेरिएंट पेट्रोल का है। एसी के कंट्रोल्स की बात करते हैं तो आपको नज़र नहीं आ रहे वो मेरे हिसाब से आएंगे भाई यहाँ पे इसमें ब्लैक वाले एरिया में। वो ये ऑन हो जाता तो क्लियर हो जाता है इसमें। बाकी यहाँ पे हज़ार लैम्प के हो गए, ये एसी के कंट्रोल्स पे आएंगे भाई, फैन स्पीड कंट्रोल करने के लिए और टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए, तो वहीं पे ही है सारी चीज़ें। उसके बाद नीचे देखोगे तो भाई ये देखो 12 वोल्ट का यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट मिल गया। यहाँ पे USB type B type C दोनों ऑप्शन है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात करते हैं इसके गियर बॉक्स की। तो 6 स्पीड गियर बॉक्स भाई इसमें देखने को मिलता है पेट्रोल वेरिएंट में। रिवर्स जो है आपको ऐसे प्रेस करके करना पड़ेगा, ये मतलब ये ऊपर उठा के फिर आप रिवर्स लगाओगे। मेरे को पोलो की याद आ गई थी <laughs> प्रेस करके, तो वो चीज़ नहीं भाई। ये देखो सिटी कोर स्पोर्ट्स मोड, ये भी देखने में डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आप कप होल्डर वगैरह रख सकते हो भाई, अपने कप वगैरह रख सकते हो, लेकिन एक मोबाइल रखने के लिए कुछ मेरे को स्पेस नहीं लगा कुछ भी खास, लेकिन यहाँ पे भी नहीं रख सकते। यहाँ पे ही मतलब कैसे यूज़ कर सकते हैं, या तो कप ही रख लो या फिर ऐसे करके अपने मोबाइल यहाँ रख सकते हो, तो एक ही चीज़ में यूज़ आएगा भाई। ऊपर की तरफ ऑटो डीमिंग IRVM हो गया। इस साइड देखते हैं टिकट होल्डर आ जाता है। यहाँ पे लाइट्स के कंट्रोल हो गए, सनरूफ के कंट्रोल हो गए। सनरूफ देखो भाई इसमें ये देखने को मिलती है। तो कुल मिला के साइज ज़्यादा तो नहीं है लेकिन ओके है। इस साइड आ गया भाई वैनिटी मिरर। बाकी यहाँ से आप देखो इसको अनलॉक करोगे तो जो ग्लव बॉक्स का साइज है ना भाई, मजे कर रखे हैं भाई टाटा ने। देखो कितना भी आप इसमें सामान रख लो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब मैं अपनी सीट की हाइट वगैरह एडजस्ट करके पीछे की तरफ स्पेस चेक करवाता हूँ कि कितना क्या स्पेस है। 6 फीट की मेरी हाइट है। बात करते हैं क्लच पेडल्स की, रेस वगैरह की। तो क्लच देखता हूँ मैं इसकी, क्लच काफ़ी लाइट है, लेकिन जैसे ही ये ऊपर आती है ना भाई तो एकदम झटके से झटके के साथ आती है, तो पता नहीं ड्राइविंग में दिक्कत तो नहीं करेगी ये। बाकी तो भाई बंदा यूज टू हो जाता है जैसे जैसे ड्राइव करता है। बाकी रेस पेडल भी काफ़ी लाइट है, कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं पीछे और पीछे देखते हैं स्पेस वगैरह।
पीछे आने के बाद भाई मैं देख पा रहा हूँ स्पेस की कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स फीट के हिसाब से मैंने आगे वाली सीट एडजस्ट की थी, लेकिन पीछे भी अच्छा खासा स्पेस बचा हुआ है। हेडरूम की अगर बात करते हैं तो हेडरूम में भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है भाई। काफ़ी कंफर्टेबली चार जने तो बहुत ही कंफर्टेबल जाओगे, लेकिन एक बीच में अगर कोई बैठेगा तो छोटा ही बैठ पाएगा। पांच अगर एडल्ट हो जाएंगे, मतलब पीछे की तरफ तीन एडल्ट हो जाएंगे तो दिक्कत हो सकती है, वरना ज़्यादा तो नहीं होगी, लेकिन होगी, इतना मैं कह रहा हूँ। ये अपने भाई सीट बेल्ट के ऑप्शन हो गए। एयर बैग देखो भाई, मैं कह रहा था ना, यहाँ पे भी पीछे की तरफ अपनी पार्सल ट्रे है। डिफोगर इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलता। बाकी ये अपने देख लो भाई, सॉफ्ट है बिल्कुल क्लोजिंग इसकी। पीछे की तरफ ट्विटर आ जाते हैं, स्पीकर आ जाते हैं। और डैशबोर्ड की लुक देखो भाई, काफ़ी बेहतरीन भाई, एक नंबर की लग रही है गाड़ी, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। बाहर से मतलब डिज़ाइन ही बदल दिया, अलग ही लेवल की बना दी। पहले जिन लोगों को पसंद नहीं आती थी ना नेक्सॉन पीछे से अजीब है, ये है वो है, वो अब इसमें कमी नहीं निकल पाएंगे भाई रियलिटी में। बाकी नीचे की तरफ भाई एसी वेंट्स मिल जाते हैं और वेरिएंट्स काफ़ी ज़्यादा निकाले हैं भाई टाटा ने इस गाड़ी में, मतलब बहुत ज़्यादा वेरिएंट्स है। बाकी कुल मिला के सारी चीज़ ओके है। बूट भी अनलॉक भाई इसका इलेक्ट्रॉनिकली ही होगा। मैंने पूछा था भाई को कि ये अनलॉक कर देते, लेकिन बैटरी नहीं है तो बूट स्पेस नहीं दिखा पाऊंगा। बाकी पहले के बजाय जो बूट स्पेस है वो बढ़ा दिया गया है भाई। अब मैं आपको एक बार इसका बोनट और खोल के दिखा देता हूँ, इंजन वगैरह। ये देखो भाई, ये है इसका 1200 सीसी का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन, जिसको टाटा ने नाम दिया है रेवट्रॉन। पावर की बात करते हैं तो 118 bhp, 170 Nm का टॉर्क ये प्रोड्यूस करता है भाई। और माइलेज की बात करते हैं तो 17 की कंपनी क्लेम करती है, लेकिन रियल लाइफ में 15 के आसपास निकाल देगी, क्योंकि वेट काफ़ी ज़्यादा है। और ऊपर की तरफ देखो भाई, इंसुलेशन पैडिंग वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से टाटा ने करी है। तो भाई पूरा रिव्यू मैंने आपको गाड़ी का दे दिया है Tata nexon 2023 facelift का। कैसा लगा आपको रिव्यू कमेंट करके ज़रूर बताना। और भाई कैसी लगी आपको Tata nexon 2023, कैसे लगे इसके चेंजेस जो टाटा कर रही है, वो सारी चीज़ें कमेंट करके बताना। यही थी भाई आज की अपनी वीडियो। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाई।